अमेजिंग डेटा फिशिंग बदलापूर नाम के गौँ में एक आलिशान बंगला था उस बंगले के अंदर एक दिवार पर एक व्यक्ति के बच्पन से लेकर बढ़ा होने तक अलग-अलग मश्लियों के साथ पोटो लगे हुए थे और साथ ही साथ वहाँ पर कई किसम के मश्लियों के जाल और भी कई आउजार लटके हुए थे एक दिन उस बंगला के एक हॉल में दोल व्यक्ति बैठे थे तभी एक व्यक्ति सूट बूट पहन कर वहाँ अंदर आया उसे देखकर लोकेश नाम का व्यक्ति अरे ये साब नहीं है ये उनके परसनल सेकरेटरी है मुखर जी अगर सेकरेटरी ने इतने शांदार कपड़े पहने हैं तो वो कितने शांदार होंगे तभी गोपीचन वहाँ दिवार पर टंगे हुए मशली के जाल और कांटे को प्रणाम करके वहाँ आया उसे देखकर रामनाद नासे सर ये कौन है अरे ये ही तो है गोपीचन जी पर इन्होंने तो धोती पैना हुआ है शहर में एक नया बिजनस स्कूल खोल रहे है उसकी इनाउग्रेशन के लिए आपको आमंतरित करने के लिए एमपी साब ने भेजा था कहकर कार्ड दे कर चला गया गोपीचन की एक बेटी थी रम्या गोपीचन अपनी बेटी से बहुत प्यार करता था वो अपनी बेटी की हर फर्माईश पूरी करता था गोपीचन अपने भांजों में से किसी एक से रम्या की शादी करना चाता था उसका बड़ा भांजा था रमेश और छोटा भांजा सुरेश सुरेश बहुत आलसी था उसे ये विश्वास था कि वो बहुत किस्मत वाला है उसका राज योग है और बहुत जल्द करोड़ पती बन जाएगा एक दिन एक जोतिश ने कहा कि तुम बहुत जल्द करोड़ पती बन जाओगे तब से उसने कोई भी काम करना छोड़ दिया रमेश बहुत होशियार था, वो बहुत महनती था, वो जो भी काम करता उसमें वो विजय हासिल करता एक दिन गोपीचन ने रमेश और सुरिश दोनों को बुलाया तुम दोनों रम्या से शादी करना चाहते हो ना, मैं ये बात जानता हूँ जी हाँ अंकल जी बच्पन से मैं मश्ली पकड़ कर, मश्लियों का धंदा करके इतना बड़ा आदमी हुआ हूँ तुम दोनों में जो मश्ली का बिजनस बढ़िया करेगा, रम्या की शादी उसी से होगी मैं चावल के खेत में शीलावत मश्लियों का फार्मिंग करूँगा तब सेकरेटरी मुस्कराने लगा, यू रमेश और सुरेश वहां से चले गए अगले दिन से रमेश अपने चावल के खेत पर मश्ली को पालने लगा उसने खेत के चारों और एक बहुत बड़ा तालाब सा खोदा और उसमें मश्लियों को छोड़ा वहां सुरेश हाथ में एक टोकरी लिए गउँ के तालाब के पास से गुजरता हुआ ये मश्ली का फार्मिंग क्या है एकदम बगपास है, अरे तालाब में मश्ली पपलो तो काफी है यूँ सोचते हुए वो तालाब के पास गया वो मशली पकड़ने तालाब में भी नहीं उत्रा बस हाथ में टोकरी लिए तालाब के किनारे बैठा था भाई मेरा तो राजयोग है मैं मशली नहीं पकड़ूंगा वो खुद बखुद टोकरी में गिरेंगे यूँ उसने सोचा तभी आसमान पर एक चील मशली पकड़ कर उड़ रहा था कि उसके चोंच से मशली फिसल कर सीधा इसके टोकरी में आग गिरी देखा इसे कहते हैं राजयोग मुझे तालाब में उतने की जरूत नहीं है मशलीयां खुद आएंगी यूँ सोचा रमेश और्गानिक फिश फार्मिंग के तरीकों को अपनाते हुए चावल की खेती के साथ साथ मशली पालने लगा उसने कोई केमिकल फर्टिलाइजर इस्तिमाल नहीं किया खेत में पल रहे मशलीयां वहां के मच्छर, फंगस और जो भी कीडे मोकोड़े थे सब खा जाते उस बार बहुत अच्छी फसल होगी मशलीयां भी खुब बड़ी बनी वहां सुरेश तालाब के किनारे तोकरी पकड़े बैठा था वो अपने राज योग के बारे में सोचते हुए अंदर ये अंदर बहुत खुश हो रहा था एक दिन रमेश ने कांटा फेंक कर अपने खेत में टेटा फिश पकड़ा रमेश गोपी चन्द को अपने खेत के पास ले गया और उसने फसल दिखाई गोपी चन्द ने खेत में उगे बढ़िया फसल और तंदरुस्त मचलियों को देखकर काफी खुश हुआ रमेश ने टुकरी भर मचली पकड़े उसे मार्केट में ले जाकर बेचा और खुब पैसे कमाया तब गोपी चन्द ने रम्या की और रमेश की शादी बड़े धूमधाम से की